यह विसेज परकार का मीनी हाई इस्प्रीड वाटर पंप जो की लगबग 70 फिट दूरी तक पानी ले जाने में सक्सम है इसके अलावा आपके यह कहीं कामबको भी निप्टा सकता है यदि इसके पानी आउटपुट की बात करें तो यह बहुती तेजी के साथ पानी को आउटपुट करता है और बहुती हैवी प्रेसर के साथ पानी को बहार निकालता है तो आज हम एक वाटर पंप लिकर रहे हैं और देखेंगे कि क्या इसकी खोबिया है और क्या है काम कर सकता है तो दोस्तो आपकी व्योग पंपान साथ बने रहे हैं बस आप से क्रिवाइश टेडिया आप चैनल पर नहां तो फ्री चैनल सब्सक्राइब करते हैं और वीडियो यह वाल्ब जो ऊपर नीचे होती है यह हाई प्रेसर बनाती है यह विशेश परकार का वाटर पंप है और दो पाइप इसमें दिये गए हैं जिनके द्वारा पानी अंदर जाता है और दूसरे से बहुत प्रेसर के साथ बाहराता है यह वाटर पंप अपने आप में एसी व वाला एक स्विच लगा दिया है और उसके बाद में एक ओन ओफ करने वाला बटन भी लगा दिया है दोस्तों यहां पर हम इसमें पाइप लगाएंगे लेकिन उससे पहले एक बार हम इसको खाली को चला कर देखते हैं इस वाटर पंप को आप टारेक्ट एकसो ऐसी से 220 वोल् अब हम पानी के प्रेसर को चेक करेंगे और यह बरतन हमारे पास 4 लीटर पानी का भरा हुआ है यह पंप बिना पानी के भी बहुत प्रेसर बना रहा है आप देख सकते हैं कितनी तेजी के साथ यह प्रेसर बना रहा है इस pump के यदि नाम की बात करें तो इसका नाम normalization water pump है इसके द्वारा output होने वाले पानी के pressure की बात करें यकिनन दोस्तों बहुत heavy water pressure है इस heavy water pressure के द्वारा आप जिन जिन कामों को निप्ता सकते हैं जैसे की बाइक वगेरा की दुलाई के लिए पेड़ पोदों की दुलाई के लिए इसके अलावा उची उची पेड़ों की चोटी पर दवाई को छिड़कने या पानी को छिड़काओं के लिए यदि आप सिचाई की बात करें तो इस पंप के दुआरा आप छिड़काओं र दोस्तो परतेक वाटर पंप अलग अलग काम के लिए होता है और इस वाटर पंप में भी अपनी खोबी है यह वाटर पंप आपको कैसा लगा कमेंट बोक्स में हमें जरूर बताएं और चैनल पर नहीं आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को सेयर करें अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी कर दें